BINOCULAR शॉप से BINOCULARS BUYING GUIDE में आपका स्वागत है पार्ट टू में। आज हम बात करेंगे EXIT PUPIL के ऊपर कि BINOCULARS में EXIT PUPIL क्या होता है, रूफ प्रिज्म और पोरो प्रिज्म BINOCULARS क्या है, COATINGS कौन सी हेल्पफुल रहती हैं चूज़ करने में, और BAK-4 और BK7 की जंग कौन सा प्रिज्म बेटर होता है, और मार्केट में जो BINOCULARS मिलते हैं वो BK7 है या BAK-4 है। सबसे पहले EXIT PUPIL की बात कर लें, और EXIT PUPIL में बेसिकली आप जैसे ये लेफ़्ट साइड में देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये अगर आप अपना बाइनोकुलर बाहर धूप में या लाइट की तरफ करेंगे तो ये जो गोल सा प्यूपिल है, जहाँ ये वाइट वाइट सी रोशनी दिखाई दे रही है यहाँ पे जो मैंने कर्सर मार्क किया हुआ है, ये बेसिकली EXIT PUPIL होता है। और ये डिटरमिन होता है जो भी बाइनोकुलर का अपर्चर है, अगर मान लीजिए आठ बाई बीस है तो बीस डिवाइडेड बाई आठ टू पॉइंट फाइव, और अगर सेवन बाई फिफ्टी है तो पचास डिवाइडेड बाई सेवन करीब सेवन एम एम। तो ये EXIT PUPIL क्यों जानना ज़रूरी है? वो इसलिए कि दिन के वक्त जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट देखते हैं तो चाहे छोटे बाइनोकुलर से देखें बड़े बाइनोकुलर से देखें, ब्राइटनेस लेवल पे हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दिन के वक्त जो हमारा आ, हमारी आई का जो प्यूपिल होता है, ह्यूमन प्यूपिल जिसको कहते हैं, वो दो से तीन मिलीमीटर ही खुलता है, ये जो बीच में ब्लैक कलर का है। तो अगर हमारे पास एक बाइनोकुलर है आठ बाई बीस या छोटा बाइनोकुलर है पोर्टेबल, उसका EXIT PUPIL भी दो या तीन है, तो हमारी आई जितनी है, जितनी हमारी आई है उतनी ही, उतना ही क्या कहते हैं रोशनी यहाँ से निकल रही है। अगर मान लीजिए ये दो या तीन एम एम है जो कि आठ बाई बीस का होता है, तो ये प्यूपल साइज़ भी दो से तीन एम एम है, तो जितनी हमारा प्यूपल खुला हुआ है उतना ही रोशनी वहाँ से बाइनोकुलर से आ रही है, तो इमेज हमें ब्राइट ही लगेगी दिन के वक्त। लेकिन अगर रात की बात करें, अगर रात में हमें बाइनोकुलर से देखना है तो हमारी जो आई है वो एडजस्ट करती है रात को, और उसका जो प्यूपिल होता है वो बड़ा हो जाता है, डायलेट करता है, तो सेवन एम एम या सिक्स एम एम हो जाता है। तो उस केस में वो बाइनोकुलर जिसका EXIT PUPIL या ये जो होल आप देख रहे हैं यहाँ पे, वो अगर छः एम एम या सात एम एम है या पाँच एम एम है तो वो हमें फिर भी ब्राइट इमेज देगा। लेकिन अगर हम छोटा बाइनोकुलर यूज़ करेंगे जिसका EXIT PUPIL कम है, ढाई एम एम या तीन एम एम, तो यहाँ जैसे आप देख रहे हैं हमारी आई का जो प्यूपिल है वो डार्कनेस में डायलेट हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो जो लाइट है वो थोड़ी आ रही है, तो इमेज हमें डार्क दिखाई देगी छोटे बाइनोकुलर से। कहने का मतलब ये है कि अगर हमें BINOCULARS छोटे और पोर्टेबल लेने हैं तो वो दिन के वक्त बेटर यूज़ होंगे, नाइट में कम यूज़ होंगे। लेकिन अगर हमें ऐसा बाइनोकुलर चाहिए जो दिन और रात दोनों में यूज़ आए, रात में इसलिए यूज़ होगा क्योंकि आपने अगर स्टार गेजिंग देखनी है, करनी है तो टेन फिफ्टी या सेवन बाई फिफ्टी या ten by forty two at least binocular आप चूज़ करें। नहीं तो अगर आपके दिन में आपको पोर्टेबिलिटी चाहिए तो आप सेवन बाई थर्टी फाइव या सेवन बाई ट्वेंटी वन या एट बाई ट्वेंटी वन या eight by twenty five portable binocular छोटा यूज़ कर सकते हैं। दूसरी एक बहुत बड़ी डिस्कशन रहती है पोरो प्रिज्म और रूफ प्रिज्म BINOCULARS क्या है। यहाँ ये डायग्राम है जो आप देख रहे हैं। पोरो प्रिज्म में बेसिकली जो ऑब्जेक्टिव लेंस है, यहाँ से लाइट जाती है, फिर यहाँ से ऐसे रिफ्लेक्ट होती है इस तरफ और फिर यहाँ से इस तरफ से हम देखते हैं। पोरो प्रिज्म का डायमेंशन बड़ा होता है BINOCULARS का। निकॉन के एकोलॉन सीरीज़ की बात करें या CELESTRON UPCLOSE में बात करें तो वो पोरो प्रिज्म डिज़ाइन है। रूफ प्रिज्म में जैसे आप देख रहे हैं ये इस तरह से बैरल होता है, एच शेप आप कह सकते हैं, और ये थोड़ा ए शेप है। तो ये थोड़े कॉम्पैक्ट होते हैं, क्लोज निट होते हैं, थोड़े कॉम्पैक्ट होते हैं और उसमें लाइट सीधी, बेसिकली सीधी जाती है। यहाँ से आप देख रहे हैं ये दो प्रिज्म ऐसे लगे हुए हैं, तो ये सीधी बैरल है, तो ये थोड़े कॉम्पैक्ट होते हैं रूफ प्रिज्म डिज़ाइन। ये कॉम्पैक्ट होने की वजह से लाइट वेट भी होते हैं। प्रोज एंड कॉन्स क्या है पोरो के और रूफ के, वो ज़रा देख लेते हैं कि पोरो में आपको थोड़ी सी क्लैरिटी ज़्यादा मिलती है रूफ के मुकाबले, डेप्थ ज़्यादा मिलती है, कॉन्ट्रास्ट हल्का सा ज़्यादा मिलता है, वाइडर फील्ड ऑफ व्यू है, और तो ओवरऑल जो पिक्चर क्वालिटी है हल्की सी आप कह सकते हैं बेटर होती है रूफ प्रिज्म BINOCULARS के मुकाबले। तो अगर आप होल्ड कर सकते हैं लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए तो आप पोरो प्रिज्म में जाइए। अमूमन पोरो प्रिज्म जो है एस्ट्रोनॉमी के लिए ज़्यादा यूज़ होते हैं। इनके माइनस पॉइंट ये है कि ये बल्कि और वेटी होते हैं, इसमें वाटर प्रूफिंग का कम चांस रहता है और ड्यूरेबल कम होते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं ये जो दो प्रिज्म इस तरह से हैं, इनका आपस में अलाइनमेंट जो है वो बिगड़ सकता है अगर ये आपके हाथ से ड्रॉप होते हैं। इस केस में थोड़ा सा कम रहता है। इनकी जो बिल्ड क्वालिटी है, इसका जो डिज़ाइन है वो इस तरीके से है कि थोड़ा सा ज़्यादा सॉलिडिटी है, तो ड्यूरेबिलिटी इनकी ज़्यादा है, लाइटर वेट है, कॉम्पैक्ट है, वाटर प्रूफिंग के चांस इसमें बेटर है। आ, ये इसके प्लस पॉइंट है रूफ प्रिज्म के, लेकिन थोड़ा नैरो फील्ड ऑफ व्यू होता है और एक्सपेंसिव होते हैं पोरो प्रिज्म से। आगे चलें तो कोटिंग से एक बहुत बड़ा फैक्टर है, fully multi coated, multi coated और रूबी कोटेड और कोटेड। तो इसमें कोटिंग का मतलब ये है कि आ, सिर्फ सिंगल कोट हुआ हुआ है, जितने भी सरफेस हैं ग्लास के अंदर, लेंस जो भी हैं, प्रिज्म्स हैं, उस पर एक सिंगल कोट हुआ है फुली, लेकिन वो भी कुछ कुछ जगहों पे, पूरा जगह नहीं हुआ हुआ। एफसी का मतलब है फुली कोटेड की मतलब हर प्रिज्म या हर लेयर ऑफ ग्लास जो है उस पर सब पे एक एक कोट हुआ हुआ है। मल्टी कोटिंग में मतलब कि कुछ लेयर्स, कुछ जगह डबल कोट हुआ हुआ है और कुछ जगह सिंगल कोट ही है। और फुली मल्टी कोटेड जो है उसका मतलब ये होता है कि जितने भी ग्लास लेंसेज हैं अंदर बाइनोकुलर के, प्रिज्म्स हैं, लेंसेज हैं, सारे सरफेस पे दो या तीन कोट्स हुए हुए हैं। तो उसका फ़ायदा ये रहता है कोटिंग का कि जो भी लाइट आती है वो रिफ्लेक्ट होती है, क्योंकि ग्लास है और ग्लास के अंदर अंदर आनी है पूरी इमेज की शार्पनेस, वो डिपेंड करता है कोटिंग, क्योंकि कोटिंग रिटेन कर लेता है इमेज की ब्राइटनेस, और अगर कोटिंग कम होगी तो इमेज लेस ब्राइट आएगी। अब जैसे ये नीचे पिक्चर देख रहे हैं, पिक्चर टू, तो इसमें आप देख रहे हैं फुली मल्टी कोटेड में तो ये हंस उड़ रहा है और सिंगल ब्लू कोटेड अगर है तो इसमें ये पिक्चर ज़्यादा अच्छी है, क्रिस्प है, और सिंगल कोटिंग में थोड़ी कम है। आ, इसी तरह से यहाँ पिक्चर थ्री में भी समझाया हुआ है, तो ये आपको थोड़ा सा देखना है। और रूबी कोटेड जो है, ruby coated basically Steiner company Germany ने यूज़ किए थे हंटिंग के लिए, लेकिन बाद में बहुत से लोग कोटिंग पे पैसे बचाने के लिए रूबी कोटेड आगे लगा देते हैं। इसका एक सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इसमें रेड लाइट प्रिवेंट हो जाती है और उसकी जगह ब्लूइश और ग्रीनिश पिक्चर ज़्यादा दिखाई देती है, तो ये अवॉइडेबल है। रूबी कोटेड का मतलब ये नहीं कि कोटिंग बहुत बढ़िया है, मेरे हिसाब से वो अवॉइडेबल हैं। आगे चलें, बैक फोर और BK7 एक बहुत बड़ी बैटल है, बहुत से लोगों को कंफ्यूज करती है। Back four barium crown glass और बोरोसिलिकेट ग्लास होता है आपका BK7, जिसको के नाइन भी कहते हैं। बहुत से BINOCULARS पे बैक फोर लिखा होता है, क्या वो वाकई बैक फोर हैं? उसको जानने के लिए पिक्चर वन आप देख सकते हैं। इस पिक्चर में इस पिक्चर में पिक्चर वन में अगर आप देखेंगे तो बैक फोर जो है उस पर परफेक्ट राउंड सर्कल बनता है। अगर आप कभी निकॉन का बाइनोकुलर देखें या CELESTRON का नेचर डीएक्स या ब्रेसर कंपनी का बाइनोकुलर देखें, पियर्स का या दूसरा या हॉक का देखें, तो उनमें आप देखेंगे जो EXIT PUPIL है वो बिल्कुल गोल, एकदम गोल सर्कल सा बनता है। BK7 जो है वो राइट साइड में आप देख रहे हैं, ऐसे रोहम्बस की तरह या एक स्क्वायर की तरह कटी हुई या एक पतंग की तरह आपको ये पिक्चर दिखाई देगी। किसी भी बाइनोकुलर को आप शॉप पे जाएं, होल्ड करके देखेंगे, आपको एक सेकंड में पता लग जाएगा वो बैक फोर है या BK7 है। बैक फोर की जो रिफ्रैक्टिव क्वालिटी है वो थोड़ी सुपीरियर होती है, वो महंगा ग्लास होता है। ज़्यादातर मैन्युफैक्चरर्स जो मास प्रोड्यूस करते हैं वो BK7 में प्रोड्यूस करते हैं, और वो ऐसा नहीं है कि क्लेम करते हैं वो बैक फोर हैं, लेकिन वो BK7 होते हैं। कौन से रिप्यूटेड मैन्युफैक्चरर्स हैं जो BK7 use कर रहे हैं अपने स्टार्टिंग रेंज के BINOCULARS पे, वो आगे जाके देखते हैं। आ, लेकिन ये नीचे जो इमेज आप देख रहे हैं एक डेयर की, एंटीलोप की, इसमें बैक फोर और BK7 की पिक्चर में आपको क्लियर पता लग रहा है। दिन के वक्त अगर आप यूज़ करते हैं बैक फोर और BK7 तो इतना शायद पता नहीं लगेगा, लेकिन रात के वक्त जो है टेन एक्स या ट्वेल्व एक्स पावर में डेफिनेटली BK7 की थोड़ी एजेस पे पिक्चर डिम होगी क्वालिटी उसकी।
एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि क्या BK7 बिल्कुल यूज़ नहीं करनी चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। BK7 भी एक ऑप्टिकल ग्लास है और अच्छी क्वालिटी का होता है और उसमें भी फुली मल्टी कोटेड लेंसेज आपको मिल सकते हैं। आपको ये देखना है कि एक बाइनोकुलर जो कंपनी क्लेम कर रही है BK4 है और जो है भी, और एक बाइनोकुलर जो BK7 है, लेकिन वो बेटर बिल्ड क्वालिटी का है, उसका फोकस बेटर है, स्फेरिकल एबरेशन उसमें कम है, एज डिस्टॉर्शन लेवल कम है, फुली मल्टी कोटेड है और अंदर से उसकी जो लाइट बैफलिंग है वो अच्छा है, उसकी जो बैरल्स हैं अंदर से, या मैकेनिकल बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, तो ये या मैन्युफैक्चरर का क्वालिटी कंट्रोल अच्छा है, तो वहाँ पे वो BK7 एक BK4 से ज़्यादा अच्छी रिजल्ट दे सकता है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये फाइंडिंग्स हम आपके लिए लाए हैं ताकि आपको एक नॉलेजेबल और सक्षम कार एक सॉलिड आपके पास रीजनिंग हो कि कौन सा बाइनोकुलर आपको लेना चाहिए। आगे चलें, आप ये स्लाइड रोक के पढ़ भी सकते हैं जो हमने लिखा है। आ, अब ये कुछ BINOCULARS हैं जो आप देखेंगे मार्केट में मिलते हैं। आ, जैसे CELESTRON UPCLOSE है पैंतालीस सौ रुपये का, टेन बाई फिफ्टी आता है, वो BK7 ग्लास यूज़ करते हैं। OLYMPUS का है टेन बाई फिफ्टी, वो भी BK7 यूज़ करते हैं, लेकिन OLYMPUS ten by fifty CELESTRON के टेन बाई फिफ्टी से बेटर इसलिए है क्योंकि उसकी जो इंटरनल बैफलिंग्स हैं या उसकी जो COATINGS हैं वो सुपीरियर हैं। और इन दोनों से बेटर क्वालिटी आपको निकॉन में इसलिए लगेगी क्योंकि Nikon BK4 glass use करता है और मल्टी कोटेड होते हैं। ऐसे ही BUSHNELL का है, पावर व्यू करके आता है टेन बाई फिफ्टी पिक्चर थ्री में, वो भी BK7 ही यूज़ करते हैं। और बहुत सी ई कॉमर्स साइट्स हैं जो पिक्चर चार, पाँच, छः और सात गॉड के नाम से, डिनेमो के नाम से, थर्टी बाई सिक्सटी के नाम से, और बड़ा सुंदर और फैंसी लिखती हैं BK4 और फुली मल्टी कोटेड लेंसेज, जो कि झूठ है, झूठ है, बहुत मिसलीडिंग है। ना तो वो BK4 होते हैं, वो BK7 होते हैं, हल्की क्वालिटी के होते हैं, COATINGS भी उनका कोई पता नहीं, फुली कोटेड होते हैं, कुछ एक आध मल्टी कोटेड हो सकते हैं। तो ये GOR और ये सब, ये BK4 तो डेफिनेटली है, ये BK7 है क्योंकि इस तरह के BINOCULARS हमने आ, देखे हुए हैं, हाथ में होल्ड किए हुए हैं। और इस पर लेकिन BK4 लिखना और फुली मल्टी कोटेड लिखना वो मेरे ख्याल से जाती है। मल्टी कोटेड हो सकते हैं मैं मान सकता हूँ, लेकिन फुली मल्टी कोटेड तो नहीं है। और प्रिज्म्स डेफिनेटली इनके BK7 होते हैं। अगर आप किसी शॉप पे जाके चेक कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो ये कुछ ब्रांडेड BINOCULARS हैं, इसमें निकॉन है, CELESTRON का नेचर DX है, आउटलैंड है, आ, या स्काई मास्टर सीरीज़ है, वो BK4 में आते हैं, या निकॉन की जो सीरीज़ है वो सारी BK4 से ही स्टार्ट होती हैं। ब्रेसर की जो सीरीज़ है, चाहे पियर्स है या दूसरी उनकी जो सीरीज़ है कॉन्डोर सीरीज़, वो सारे BK4 में हैं। तो अगर आपको ये BINOCULARS चाहिए हो, IndiaBinocularShop.com पे आप ले सकते हैं। आ, जाने से पहले आ, आपको एक बार फिर बता दें जो एक ये गाइड है इस गाइड को आप रोक के चेक कर सकते हैं कि कौन सी एक्टिविटी के लिए कौन सा बाइनोकुलर आपके लिए सूट सूटेड रहेगा। तो उम्मीद है आपको ये फ़ायदा लगा होगा इस वीडियो से और आपने इसको पूरी तरह से देखा होगा और आपको पसंद आया तो इसको थम्स अप कीजिए। Thank you, bye.